पीम मोदी के अधिकारिक हैंडल से ट्वीट करके जानकारी दी गई कि पीम मोदी डेड़ साल में 10 लाख सरकारी नौकरी देंगे तो बीबीसी ने एक खबर छापी जिसमें लिखा कि 1 मार्च 2020 तक केंद्र सरकार के विभागों में करीब 9 लाख पद रिक्त थे बेरुजगारी दर भी बीते महिनों में बढ़ी हैं ऐसे में पीम मोदी की घुसड़ा डेड़ साल में 10 लाख सरकारी नौकरी दी जाएंगी इस फैसले पर क्या कहेंगे आप तो लोगों ने अपना जवाब देना सुरू किया तो एक बेक्ति ने लिखा इस खबर को इतना फैला दो कि हर साल 2 करोण नौकरी देने की खबर सच हो जाएंगी पर एक बेक्ति ने और लिखा हो सकता है साल भर में दस लाख लोग अपने रोजगार से हाथ धो बैठें तो एक ब्यक्ति ने मजे लेते वे लिखा जिस तरह नाले से गैस बनाने की बात सच उसी तरह ये बात भी सच साबित होगी मुझे पक का यकीन है तो किसी ने पुरानी न्यूज पेपर की कटिंग डाल कर लिखा मोधी जी की गोश्राओं पर जो विश्वास करता है वो निहायत मुर्ग है क्योंकि मोधी जी खुद कबूल कर रहे हैं कि हमारी फेकम फाकी पर ध्यान न दें तो दोस्तों इस विडियो पे आपकी क्या राय है कमेंट बाक्स में जरूर बताईएगा अगर विडियो आपको अच्छा लगे तो ज्यादा से ज्यादा सेर कीजिएगा अगर आप हमारी चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा